यह पूल खेल की मेज है जब गेंद पर छड़ी से मारा जाता है यह एक निश्चित दूरी तै करती है और धीरे धीरे रुक जाती है ऐसा क्यों और कैसे होता है? इन प्रशनों का उत्तर ग्याद करने के लिए आईए पार्ट शुरू करें उद्देश्य इस पार्ट के अंद में आप निम्न करने में सक्षम हो जाएंगे घर्शन को परिभाषित करना समतल वखुर्दरी सतहों का चित्रण करना घर्शन के प्रकारों का वर्णन करना घर्शन के फायदों और नुकसान की चर्चा करना घर्षन कम या ज्यादा करने की विधियों का चित्रन करना घर्षन बल आईए हम अपने दैनिक जीवन से एक उधारण लेते हैं सड़क पर साइकल से चलते समय जब तक आप पैडल घुमाते हैं तब तक साइकल चलती रहती है जब आप पैडल घुमाना बंद करते हैं साइकल की गती धीमी पढ़ जाती है और धीरे-धीरे साइकल रुक जाती है ऐसा क्यों होता है? ऐसा वास्तव में घर्षण के कारण होता है जो दो सतहों के एक दूसरे के संस्पर्ष में गती करने अत्वा गती करने के प्रयास में उत्पन्न होने वाला एक बल है जब एक सतह दूसरी सतह के संस्पर्ष में गती करती है अत्वा गती करने का प्रयास करती है तो घर्षन सदैव गती का अत्वा गती करने के प्रयास का विरोध करता है वह बल जो पिंड द्वारा किसी सतह पर गती करने के दौरान गती का विरोध करता है, घर्षन बल कहलाता है घर्षन निर्धारित करने वाले कारक घर्षन दोनों सतहों की बनावट पर निर्भर करता है घर्षन दोनों सतहों को एक साथ अपकर्शित करने वाले संसपर्ष बल की मात्रा पर भी निर्भर करता है इसका सरल उत्तर यह है कि सडक पर गती करते समय साइकल के टायर सडक की सतह के विरुद्ध रगड रहे होते हैं जब दो सतहें एक दूसरे से रगड़ती हैं तो दोनों पर एक बल लगता है यह बल गती के विपरीद दिशा में लगता है इस तरह यह बल गति को धीमा कर देता है और अंततह वस्तु को रोक देता है घर्षण पर बनावट का प्रभाव चित्र में एक गेंद सम्तल सतह पर गतिमान है और एक दूसरी वैसी ही गेंद खुर्दरी सतह पर गतिमान है जैसा कि आपने यहां देखा कि दो अलग-अलग सतहों पर दोनों गेंदों ने एक समय पर समान बल के साथ समान रूप से गति करना शुरू किया था लेकिन जो गेंद सम्तल सतह पर गतिमान थी उसने अधिक दूरी तै की और जो गेंद खुर्दरी सतह पर गतिमान थी वह कम दूरी तै कर पाई इस से पता चलता है कि संस्पर्ष करने वाली समान सतहों पर सम्तल सतह की तुलना में खुर्दरी सतह अधिक बल लगाती है इस उदारण से सिद्ध होता है कि घर्षन संस्पर्ष करने वाली सतहों की बनावट पर निर्भर करता है कुछ सतहें समतल होती है और कुछ खुर्दरी कुछ कम खुर्दरी होती है और कुछ अधिक खुर्दरी यहां तक कि कुछ सम्तल सतह में भी कुछ खुर्दरापन होता है उदारण के लिए जब हम एक रेगमाल को दूसरे पर रगणने का प्रयास करते हैं तो गती निर्बाध रूप से नहीं होती है जिसका अर्थ है कि खुर्दरी सतह की इंटरलॉकिंग के कारण वहां घर्षण है लेकिन जब हम सादे कागस को दूसरे सादे कागस पर रगणते हैं तो यह रेगमाल की तुलना में आसानी से हो जाता है अर्थात रेगमाल का खुर्दरापन सादे कागस की तुलना में अधिक होता है अतह हम कह सकते हैं कि घर्षन सतहों के खुर्दरेपन के कारण उत्पन होता है सतहों के खुर्दरेपन पर निर्भर करते हुए घर्षन बलकी मात्रा कम या ज्यादा होती है सारांश आईए, हमने जो कुछ सीखा है उसे संक्षेप में दोहराएं घर्षन वहबल है जो किसी पिंड द्वारा किसी सतह पर गती करने का विरोध करता है घर्शन बल वहबल है जो किसी पिंड द्वारा दूसरे पिंड की सतह के संस्पर्ष में की जाने वाली गतिका विरोध करता है घर्शन बल सतह की बनावट और संस्पर्ष बल की मात्रा पर निर्भर करता है